ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारधर मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहा हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 22 मार्च 2023 बूधुवार का दिन है चेत्र महा के शुकलपक्ष की प्रति पदाति थी है इस दिन से चेत्री नवरात्री का आरंब होगा गुडी पड़वा इसी दिन रहेगी तथा सनातन राश्टी नव वर्ष का आरंब इसी दिन होगा समवत 2080 का शुभारंब इसी दिन से होगा तो सभी को सनातन नव वर्ष की बहुत बहुत शुपकामनाई एवं बढ़ाईया मा जगडंबा का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर नरंतर बना रहे आप सभी सुकी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें नरंतर उन्नति तथा प्रगती को प्राप्त करते रहें राश्टी हिंदू नव वर्ष के अउसर पर आप सभी अपने घरों पर ध्वजवा लगाएं भगवा रंग का जंडा फैराएं और शुद्धिगी का दीपक मुख द्वार पर फज्रेत करें तथा बड़े धूम धाम के साथ में सनातन हिंदू नव वर्ष का आयूजन आपको करना चाहिए तथा इसको अधिक से अधिक नव वर्ष का प्रचार भी आपको करना चाहिए क्योंकि सनातन परंपरा के अउसर चेत्र शुक्ल पक्ष प्रतीबरा यानि गुडी पड़वा से ही नव वर्ष माना जाता है उत्राभादरपन नामक नक्षत्र होगा एवं मीन राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे इसी दिन चेत्री नवरात्री की घट स्थापना होगी पूजा पाट होगा तथा कलस स्थापना जवारे की स्थापना अखंड जोती की स्थापना भी इसी दिन की जाएगी दिशह सूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धनिया खाकर के यात्रा अरुम्ब कर सकते हैं हरा धन अंगलिक कारिकरम आपको संपाधित नहीं करना चाहिए रहुकाल का निरनय आप अपने एक शेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अंशार कर सकते हैं क्योंकि रहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की मीन उनकर गोचर के नसार विरशब करककण्या व्रस्टिक मकर एवं मीन उनकर राशियां सबसे अधिक भागिशा लिरेने वाली है दिन इनके लिला प्रसिद्ध होगा धनलाप के साथ साथ का रिक्षित्र में उन्नती और प्रगती के भी उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो कुल मिला करके छे राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दृष्टी से दिन उपलबदी कारक ह धन लाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की दाल का दान किसी भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपक करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे और उपाई के रूप में जात्म के प्रति विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियेक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकों रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत फिमिया चल रही है तो वो किसी के बीच बचाओ से या मध्यस्ता से दूर हो जाएगी आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे उपाई के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से उनी या वहचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदिया भोजन के बात खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्दियां आपको प्राप्त करने का योग बना रह देंगे तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहत मिलेगी किसी किसी समय भाउकता और आलसी की वज़े से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लापदाय या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नए वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफल करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लाबदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा घर की सुक्सुधाओं संबंदी कारियों में आपका समय वितीत होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुँचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मान सम मान को भी बचा कर रखने की आउशकता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत आवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खान कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय वितित होगा किसी रिष्तिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुशनुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउ अपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं मकर रषी की धार्मिक और अद्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुज्ञान वहाँ पर जढ़ार रहेगा आपको मैंसिक शारीरी ग्रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे, कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा, जिसे मन आपका प्रसन रहेगा, कुछ समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है, आज उसे पूरे करने का उचित समय है, अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की, आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है, कोई महत् जार था, आर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी, कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी, अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी, दूसरों पर विश्वास करने की बजाए, अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपक चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप फल्दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी, और उसी के बल बूते पर आप बहतर इन परिनाम भी हासिल करेंगे, दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा, धनलाब होगा, परिवार में खुशियाओं का आगमन होगा, शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी, और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफ दिख लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न, साधर धन्यवाद